मेरी आवाज़ आ रही है जरा बताओ एक बार, मोबाइल में तो नहीं आ रही है। यस आ गई भैया, मोबाइल में तो नहीं आ रही है। So good evening Sursuri, good evening Shivshankar, good evening DJ, good evening Rawat Arya, Neeraj Patel, Shivshankar Singh, काफ़ी सारे बच्चे लाइव हैं। uh, और कौन है, नीरज पटेल जुड़े हैं, रावत जुड़े हैं, जितेन जुड़े हैं, कपिल जुड़े हैं, आकाश जुड़े हैं, आर्यन जुड़े हैं, वर्षा हैं, हेलो वर्षा। तो जितने बच्चे हमारे साथ में जुड़े हैं सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को गुड इवनिंग वंस अगेन आप सभी का स्वागत है let's crack SSC and railway के इस सेगमेंट में, इस क्लास में। दोस्तों अगर हम बात करें rrb ntpc की, तो अगर हम इसको पेपर वाइज लेके चलें तो आप ये मान के चलिए कि हमारे पास लखनऊ की तरफ, मतलब जो railway की तरफ से भी लगातार ये कोशिश हो रही है कि जल्दी जल्दी डेट को रिलीज़ कर दिया जाए। तो डेफिनेटली है, अभी कल परसों एक, एक वेबसाइट पे भी मैं देख रहा था, तो यूट्यूब चैनल पे देख रहा था कि उन्होंने कोई आरटीआई डाला होगा कि कब तक पेपर होगा, और बहुत से बच्चों के कॉल वॉल भी गए थे, बहुत तो के बाद लोगों ने कॉल भी किए हैं। ऋषभ जुड़े हैं, प्रियंका जुड़ी हैं, कविता जुड़ी हैं, सभी लोगों गुड इवनिंग, सभी लोगों नमस्कार। नमस्कार भाई, नमस्कार सब लोग, नमस्कार। ठीक है, टेन सितंबर को रिजल्ट आ रहा है शायद, वो फेक न्यूज़ है दोस्त, वो जो न्यूज़ तुम बता रहे हो वो सुनने में आ रही कि फेक है, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि जो तुम न्यूज़ बता रहे हो वो सही हो। चलो, तो जो मैं न्यूज़ है वो मैं बता देता हूँ। तो रिप्लाई में ये आया है कि एक तो आपका जो पेपर है on the verge of finalising, मतलब एकदम किनारे पर है, एकदम फाइनलाइज होने ही वाला है और जल्दी से जल्दी ये फाइनलाइज करके रिलीज भी कर दिया जाएगा। तो ये जो बात है वो निकल के आ रही है। क्लियर है भाई? Hello Amit, hello Varsha, hello DJ, hello everyone, hello Kavita, सभी लोगों नमस्कार, सभी लोगों को गुड इवनिंग। ठीक है, जितने लोग जुड़ गए हैं तो ये मान के चलिए कि आपका जो पेपर है वो लगभग लगभग इसी मंथ के लास्ट में या मिड में हो सकता है। जहां तक मेरा मानना है कि लास्ट सितंबर में शुरू हो जाएगा और आपका जो पेपर है वो तीन चार महीने चलेगा। ठीक है भाई, हमारे पास एसएससी सीजीएल के पेपर भी आ चुके हैं। तो आज मैं बहुत सारे क्वेश्चन आपको जो शुरुआत में जितने क्वेश्चन होंगे ये सारे के सारे एसएससी सीजीएल 2024 तारीख में जो पेपर हुआ है उसके क्वेश्चन है। As it is question SSC CGL के भी मैं आपको करवाता चलूंगा, ताकि अगर मान लो कि group d का कुछ पेपर उन्होंने वहां से उठाया तो भी आपका पता चल जाएगा कि ये क्वेश्चन नए नए क्वेश्चन है बन रहे हैं। नए नए क्वेश्चन पढ़ते रहना चाहिए, समझ रहे हो, हमें एकदम अपडेटेड रहना चाहिए। सर जी फाउंडेशन बैच करा सकते हैं क्या? फाउंडेशन बैच का मतलब क्या है यहाँ पे मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ, क्या फाउंडेशन बैच करा दे बताओ।
कैसा फाउंडेशन बैच कराने की बात कर रहे हो आप? आप जितना पढ़ना था पढ़ लिया, अब पढ़ने का समय नहीं बचा है, अब केवल रिवीजन का समय बचा है, तो फाउंडेशन बैच पे मत जाओ, समझ रहे हो? तो फाउंडेशन बैच पे मत जाओ, जो जितना पढ़ना था आपने पढ़ लिया, जो कुछ करना था सब हो गया। आप इसको आंसर दो। इनमें से कौन सी कौन सी चिड़िया है जो फ्लाइटलेस है, मतलब उड़ नहीं सकती? निम्नलिखित में से कौन सा एक उड़न रहित, उड़ान रहित पक्षी है? उड़ान रहित पक्षी मतलब उड़ नहीं सकता, ठीक है। तो क्वेश्चन को जल्दबाजी मत करो, थोड़ा देख लो कि क्वेश्चन पूछा क्या जा रहा है। क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा, ऐसा कौन सा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता। तो दोस्तों दो, दो पक्षी याद रखिए, एक तो है एमू, ठीक है, एमू भी क्या करता है, उड़ नहीं सकता, और दूसरा छोटा पक्षी होता है कीवी, ये भी क्या करता है, उड़ नहीं सकता। तो एमू और कीवी, शुतुरमुर्ग भी उड़ नहीं सकता। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, kiwi will be the right answer. ये सेम टू सेम क्वेश्चन दोस्तों ऑलरेडी group d में पूछा जा चुका है, और ये same to same question SSC CGL के 24 तारीख के सेकंड शिफ्ट में बना है। आगे चलें क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है कि लीवर में, इस बीमारी में, जिस बीमारी की बात हो रही है, इस बीमारी में लीवर अफेक्टेड होता है, स्किन और आई येलो कलर की हो जाती हैं, and deposit due to the deposit of bile pigment. Bile pigment के कारण आपकी आंखें पीली पड़ जाती हैं, आपके नाखून पीले हो जाते हैं, आपकी स्किन पीली हो जाती है। Which of the following digestive disorder is described here? कौन सा डाइजेस्टिव डिसऑर्डर यहां पर डिस्क्राइब किया गया है? सीजीएल 24 तारीख में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। 24 अगस्त में पूछा गया है 2021, एकदम नए अपडेटेड क्वेश्चन, तो आपको पता होना चाहिए आंसर क्या होगा, जॉन्डिस। जॉन्डिस किससे होता है? बाइल जूस की अधिकता के कारण होता है। और बाइल जूस निकलता कहां से है? तो लीवर से निकलता है। लीवर को हम क्या कहते हैं? लीवर में एक जगह होती है जिसे स्प्लीन कहा जाता है, जिसे बैंक ऑफ आरबीसी और ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी भी कहा जाता है या समझा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, the lowest temperature at which substance catches fire is called its, is called its क्या पॉइंट कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं, नॉर्मल टेम्परेचर कहते हैं, इग्निशन टेम्परेचर कहते हैं। एलिमिनेशन करो, एलिमिनेशन करो, अपने आप आंसर मिल जाएगा अगर तुम्हें नहीं भी आता है तो। तो भैया कॉल इट्स पॉइंट, पॉइंट का कोई लॉजिक नहीं है, लॉजिकल बात होनी चाहिए, हटा दो। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? लिक्विड को जब गर्म करते हैं तो बॉइल करता है, लेकिन आग नहीं पकड़ता, हटा दो भाई। नॉर्मल टेम्परेचर पर आग पकड़ेगा नहीं, इसे भी हटा दो। बचा कितना? इग्निशन टेम्परेचर। सबसे कम इग्निशन टेम्परेचर डीजल पेट्रोल का होता है, लेकिन अगर हम बात करें In normally तो सोडियम पोटेशियम एक ऐसी धातुएं होती हैं जो थोड़ी सी गर्मी में हवा की कांटेक्ट आने पे भी जलने लगती हैं, तो उनका लोवेस्ट हो गया। लेकिन डीजल और पेट्रोल का इग्निशन टेम्परेचर सबसे कम माना जाता है। ठीक है भाई, क्लियर है? लाइक भी करते चलो भाई, सभी लोग लाइक भी करते चलो। आगे चलें क्वेश्चन नंबर, तो देखो अलग अलग वस्तुओं के इग्निशन टेम्परेचर दे रखे हैं, जैसे डीजल का 210 है, फ्यूल का 210 है, gasoline 246, kerosene, butane, propane, natural gas, सभी चीजों के क्या है। Through which amendment was the 10th schedule added to Constitution of India? भारतीय संविधान के 10वीं अनुसूची को किस संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया है? भारतीय अनुसूची, ठीक है भाई मेरे, फटाफट कमेंट करो भारतीय अनुसूची में टेंथ शेड्यूल को। अच्छा भाई, टेंथ शेड्यूल कब आया था? पहला हिंट देखो 1985 में आया था। कौन सा कानून लाया गया? दल बदल कानून लाया गया। कौन सा? दल बदल कानून। कौन से प्रधानमंत्री ने लेके आए थे ये? राजीव गांधी। क्या नाम था इनका? राजीव गांधी। अच्छा, क्यों लेके आए थे? क्योंकि हरियाणा के एक गया, हरियाणा के एमएलए थे जिनका नाम था गयाराम। ये गयाराम साहब एक ही दिन में तीन पार्टियां बदल लेते हैं, इसीलिए एक ही दिन में तीन पार्टियां बदल लेते हैं, इसीलिए दल बदल कानून लाया गया था 52 अमेंडमेंट के द्वारा। एक कहावत भी चली गई थी, आया राम गया राम। <laughs> ठीक है, समझ गए। बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में आया था, 1976 में आया था। इसी संविधान संशोधन के तहत में डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स को ऐड किया गया। इस कॉन्स्टिट्यूशन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन और इंदिरा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। बात समझ में आ रही? बोलो भाई, क्लियर है? सबको क्लियर है? हाँ, आया राम गया राम, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। आगे चलें क्वेश्चन नंबर पांच। Who among the following issued the Mahzarnama in 1579? महजारनामा क्या है? महजारनामा अकबर के द्वारा इशू किया गया एक, एक ऐसा दस्तावेज था, एक ऐसा आदेश था जिस आदेश के तहत अकबर ने धर्म से संबंधित सारी ताकत अपने हाथ में ले ली थी। तो जब भी अभी कभी आपसे पूछा जाए कि भैया धर्म से संबंधित कंप्लीट पावर अपने अंदर जो लिया था अकबर ने, इसे कहते थे महजारनामा। और अगर हम महजारनामा की बात करें तो ये कौन लेके आया था? अकबर लेके आया था। Second will be the right answer. Akbar ने क्या किया? उलेमा की ताकत को कम कर दिया था। मतलब धर्म से संबंधित जितने भी डिसीजन होंगे, जितने भी मामले होंगे, जितनी भी कार्रवाई होगी, उसका फाइनल डिसीजन अकबर ही देगा। इसे फैजी ने डिजाइन किया था, तो महजार नामा समझ में आ गया। अकबर ने एक धर्म भी, अकबर ने एक धर्म भी चलाया था जिसका नाम था दीन ए इलाही धर्म। क्या नाम था? दीन ए इलाही धर्म। क्लियर है भाई मेरे? दीन ए इलाही धर्म अपनाने वाले पहले व्यक्ति का नाम क्या था? महेश दास। अच्छा, ये महेश दास कौन है? महेश दास वही हैं, महेश दास वही हैं जिन्हें हम बीरबल कहते हैं। तो बीरबल एक अकेले मुगल कालीन जो है शख्स हैं, शख्सियत हैं, जिनका कहीं भी मकबरा नहीं है। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर 6, which of the following waterfall is located in Madhya Pradesh? आपको बताने में से कौन सा वाटरफॉल मध्य प्रदेश में स्थित है? सुनीत, सुनीत कुमार कह रहे हैं सर मेरा, मेरा डू एग्जाम है, क्या ये स्टडी काम आएगा? बिल्कुल काम आएगा भाई, दुनिया का ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहां जीएस काम नहीं आती। लाइक कर दो फटाक से। <laughs> अब से जरा पानी देखो ना, पानी लियो। बिल्कुल सही। क्वेश्चन बताओ, कौन सा वाटरफॉल मध्य प्रदेश में शिव समुद्रम, धुआंधार, दूध सागर और खंडाधार? दूध सागर गोवा में है। आपने देखा होगा मूवियों में एक बड़ा सा झरना, जलप्रपात गिर रहा है और ट्रेन जा रही है उसके बगल से। आपने चेन्नई एक्सप्रेस देखी होगी, चेन्नई एक्सप्रेस में भी एक सीन है जहां पर एक गांव के पास में ट्रेन रुकती है और उसके पीछे बहुत बड़ा झरना होता है, वो एक्चुअली में दूध सागर का है। कहां पर ये? गोवा में। <clears throat> मयूर पाठक कह रहे हैं ग्रुप डी का एग्जाम कब होगा भैया? सितंबर लास्ट सुनने में आ रहा है। बाकी अगर धुआंधार की बात करें तो ये मध्य प्रदेश में है। ये कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। शिव समुद्रम कहां पर है? कर्नाटक में है। कहां पर है? कर्नाटक में है। और जो खंडाधार है ये उड़ीसा में है। तो ये है आपका खंडाधार वाटरफॉल, आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है गिर रहा है। ये है खंडाधार जो कि उड़ीसा में है। ये है हमारा दूध सागर। तो आप देख सकते हैं ये ट्रेन जा रही है नीचे से और ये बड़ा सा झरना गिर रहा है, तो बहुत ही बढ़िया लगता है। कभी समय मिले, अगर आपके पास पैसे वैसे हो जाए तो गोवा जरूर जाएं और गोवा में ये ट्रेन की यात्रा जरूर करें, ठीक है। तीसरा है कर्नाटक में, ये कर्नाटक में कौन सा बता दिया मैंने जो है, और ये चौथा हमारा है ये वाला जो है, ये धुआंधार। ये कौन सा है? ये धुआंधार।
ठीक है, ये सब शिव समुद्रम है, ये शिव समुद्रम है, ये शिव समुद्रम है, ठीक है, क्लियर। आगे चलें भाई, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Who among the following hit the winning run for India against Australia at the Brisbane Test of January 2021? तो भैया विनिंग रन किसने किया था? जनवरी 2021 के ब्रिस्बेन टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत के लिए जीत के रनों से किसने मारा था? मतलब विनिंग रन किसने बनाया था, सबसे ज्यादा रन किसने बनाए थे या लास्ट में किसने बनाया था? तो भैया ये करंट अफेयर का मैं ज्यादा आइडिया है नहीं, Rishabh Pant is the right answer. ठीक है, सीरियल 2021 में बनाए क्वेश्चन जो अभी पेपर हो रहा था दो दिन, दो चार दिन पहले। क्वेश्चन नंबर आठ, the battle of Khanwa was fought between Babur and this. Khanwa का युद्ध, पी के चढ़ गई, तो पी से हो गया पानीपत, के से हो गया खानवा, सी से हो गया चंदेरी और जी से हो गया घग्गर। तो चार युद्ध जो कि बाबर ने लड़े हैं, है ना। और अगर आपको बहुत ज्यादा डिटेल में जाना है तो नई एक वेब सीरीज भी आई है, उस वेब सीरीज का नाम तो आपको पता ही हो चल गया होगा, देख सकते हो। चौका मारा था ऋषभ पंत ने, हाँ तुमको सब पता है। Rana Sanga will be the right answer, Rana Sanga will be the right answer, ठीक है। और हेमू के साथ में तो कपिल ने सही आंसर दिया है, शैलेंद्र कुमार ने सही आंसर दिया है, कविता ने, वर्षा ने, कपिल, ऋषभ, प्रियंका, जितेंद्र, ऋषभ, जपेंद्र, अमित, केडी, मोस्टली लोगों ने सही आंसर दिया है। Next question, question number nine, how many oxygen atom are present in the molecule of potassium permanganate? Potassium permanganate के अणु में कितने ऑक्सीजन परमाणु मौजूद होते हैं? एक, चार, तीन या दो। तो पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला क्या होता है? ऑक्सीजन कह रहा है ना, तो पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला होता है K M N O four. This is the formula for potassium permanganate. आप जरा काउंट करो ऑक्सीजन के कितने अणु परमाणु तुम्हें दिखाई दे रहे हैं, करो काउंट, ऑक्सीजन के कितने परमाणु तुमको दिख रहे हैं। K M N O four formula है, क्या हो जाएगा भाई? तो चार टोटल दिख रहे होंगे, क्या हो जाएगा? Four will be the right answer, four answer सही हो जाएगा, K M N O four. Question number दस, so dash is one of the most popular folk dance of India of Orissa. आपको बताना है कि उड़ीसा का सबसे लोकप्रिय लोकनृत्य इनमें से कौन सा है? होजागिरी, गिद्दा, रॉफ या फिर दलखाई। इनमें से कौन उड़ीसा का सबसे लोकप्रिय लोकनृत्य है? लोकप्रिय लोकनृत्य आपको बताइए फटाफट क्या बनेगा आंसर।
तो देखो दो तो ऐसे हट गए, गिद्दा तो हो गया पंजाब का, एलिमिनेट करना तुम्हें आना चाहिए, गिद्दा तो हो गया पंजाब का और रॉफ हो गया हमारा जम्मू कश्मीर का। अब दो बचे हैं केवल, एक तो बचा है होजागिरी और एक है दलखाई। जो होजागिरी है ये त्रिपुरा का है, ये कहाँ का है? त्रिपुरा का। अब बचा क्या हमारे पास? दलखाई। दलखाई कहाँ का है? उड़ीसा का। This is the right answer. तो अगर थोड़ा सा दिमाग एक्स्ट्रा लगाओगे ना एलिमिनेट करने में तो आंसर आएगा भाई, ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, आंसर जरूर आएगा। चलो अच्छा ये बताओ ये कहाँ का है? सागा दावा, ये एक डांस है, डांस फॉर्म है सागा दावा, बुद्धिस्ट डांस फॉर्म है, किस राज्य का है? देखते हैं कितने लोगों को याद है अभी भी। नुआखाई फेस्टिवल भी मनाया जाता है, राजा पर्व भी उड़ीसा में ही मनाया जाता है। उधर बताइए सागा दावा, कुछ बच्चे सिक्किम बता रहे हैं, कुछ बच्चे असम बता रहे हैं। The right answer is Sikkim और असम, सिक्किम और Assam, Sikkim is the right answer, Sikkim is the right answer. तो सागा, सागा दावा जो एक बुद्धिस्ट, लोकनृत्य है, ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये सिक्किम में मनाया जाता है। ठीक है, आगे चलें क्वेश्चन नंबर, अब ये देखो आप, ये है आपका, ये दीपिका पादुकोण गलत लिखा है <laughs> ठीक है, ये दलखाई है और ये होजागरी है, ये त्रिपुरा में मनाया जाता है और ये जो है वो उड़ीसा में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, which of the following is located in Gujarat? आपको बताना है कि इनमें से कौन सी चीज गुजरात में स्थित है। अलाई दरवाजा, रानी की वह, हुमायूं का मकबरा और बीबी का मकबरा। Which of the following is located in Gujarat? निम्नलिखित में से कौन सा गुजरात में स्थित है? अलाई दरवाजा, रानी की वह, हुमायूं का मकबरा या फिर बीबी का मकबरा। अलाई दरवाजा दिल्ली में है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है, ठीक, बीबी का मकबरा औरंग औरंगाबाद में है, कहाँ हो गया? औरंगाबाद में है। और बच गया रानी की बह गुजरात में। ठीक, कोनो समस्या, कोनो परेशानी तुमका? कुछ परेशानी नहीं। आगे चलें। हाँ, सौ रुपए के नोट पर बना है रानी की बह, सौ रुपए के नोट पर रानी की बह की तस्वीर आ गई है।
अगला क्वेश्चन, ये अलाई दरवाजा आप देख सकते हैं दिल्ली में, ये अलाई दरवाजा दिख रहा है आपको, और ये हुमायूं का मकबरा है, ये दोनों ही कहाँ पर है? दिल्ली में। India's first sea plane service that was launched in November 2020 operate between Kevadia. Kevadia वो जगह है, वो प्लेस है जहां पर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है। क्या है? Statue of unity. तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी वाली प्लेस पर ही क्या है? केवड़िया है। एंड this Bharat की पहली समुद्री विमान सेवा जिसे नवंबर 2020 में शुरू किया गया था वो केवड़िया और इस जगह पर स्थित है। केवड़िया और इस जगह बीच में, कहां से कहां तक शुरू की गई थी? केवड़िया और इस जगह के बीच में, तो केवड़िया और Ahmedabad will be the right answer. Ahmedabad से केवड़िया के बीच में है ये, ये सेवा, सी प्लेन सेवा। ठीक है भाई। With which sport do you associate the name Prashant Dora who passed away at the age of 44 in January 2021? तो हाल ही के दिनों में इनका निधन हुआ है प्रशांत दोरा जी का। तो वो कह रहे हैं कि प्रशांत डोरा जी जो हैं वो किस खेल से संबंधित हैं जिनका 2021 में 44 वर्ष की उम्र में निधन हो गया था? रेसलिंग, फुटबॉल, वॉलीबॉल या फिर साइकिलिंग? बताइए जरा। With which sport do you associate the name Prashant Dora who passed away at the age of 44 in January 2021? Sanaya Khan, good evening भाई। आंसर नो आइडिया। 13 का B, football is the right answer. ये क्या थे? फुटबॉल से गोलकीपर थे, तो he was a goalkeeper from the football. Question number 14, the name QSRAM was in news in November 2020. What is QSRAM? एक एंटी टैंक हथियार प्रणाली है, इंडिजिनसली डिजाइंड टॉर्पीडो को कहते हैं, short range surface to air missile system है और इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है। तो किसे कहा जाता है? फटाफट कमेंट करो, बताओ भाई क्या आंसर होगा। जाना है, हो गया।
तो ये एक short range surface to air missile है जिसका नाम है Q S R A M, आप ये देख सकते हैं। और ये चार दिन में दो बार इसे लॉन्च किया गया था। धरती से सरफेस एयर पर मार करने वाली मिसाइल है जिसका नाम है Q S R Q R S M. Which of the following is not a part of Gondwana land? जब जब बहुत ही साल पहले, करोड़ों अरबों साल पहले हमारी पृथ्वी पर केवल दो ही भूलैंड थे, एक ऊपर की तरफ था और एक नीचे की तरफ था, राइट। तो आपको बताना है कि इनमें से गोंडवाना लैंड का कौन सा हिस्सा नहीं है। गोंडवाना लैंड का कौन सा हिस्सा नहीं है? Not Australia, India, North America या फिर साउथ अमेरिका। बताओ भाई फटाफट। इंडिया तो है, इंडिया गोंडवाना लैंड का हिस्सा था, सही बात है। ऑस्ट्रेलिया भी है, ये भी सही है। अब या तो नॉर्थ अमेरिका होगा या साउथ अमेरिका होगा। अगर आपको थोड़ा भी आइडिया है कि गोंडवाना लैंड नीचे का हिस्सा था तो आपका आंसर भी सही हो जाएगा, साउथ अमेरिका होगा, क्योंकि नॉर्थ अमेरिका में कौन, नॉर्थ अमेरिका ऊपर की तरफ क्यूरेशिया में चला, क्यूरेशिया में चला जाता है, ठीक है। तो दो हिस्से थे, एक तो था ला, लारेशिया, ऊपर वाला हिस्सा नॉर्थ क्यूरेशिया, लारेशिया ये ऊपर वाला हिस्सा है और नीचे वाला है गोंडवाना लैंड, ठीक है। तो भारत जो है वो भी गोंडवाना लैंड का ही हिस्सा था। Indian mutiny began from the Meerut on tenth May 1857 and ended in. भारतीय विद्रोह, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम विद्रोह जिसे अठारह सौ क्रांति कहते हैं, ये 10 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू हुआ मेरठ से और समाप्त कब हुआ? तो समाप्त हुआ था, समाप्त हुआ था एक किले पर आक्रमण, एक किले को जीत कर। ये अठारह सौ अट्ठावन में किला जीता गया था, ग्वालियर का किला, रानी लक्ष्मी याद कर लीजिए। तो ग्वालियर में 20 जून अठारह सौ अट्ठावन को किला जीत कर इस तरीके से जो विद्रोह था उसे दबा दिया गया। अब क्वेश्चन बनता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने में किस गवर्नर जनरल की मुख्य भूमिका थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कुचलने में मुख्य रूप से किस लॉर्ड, किस गवर्नर जनरल की मुख्य भूमिका थी? तो उसका आंसर बनेगा लॉर्ड कैनन। क्या बनेगा? Lord Cannon. और इसीलिए लॉर्ड कैनन को उपहार स्वरूप अठारह सौ अट्ठावन में भारत के पहले वायसराय के रूप में स्थापित किए, स्थापित किया गया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से बहुत सारे क्वेश्चन बनते रहते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, who is the author of the book ethical religion? बताइए जरा, who is the author of the book ethical religion? नैतिक धर्म पुस्तक के लेखक कौन हैं? विपिन चंद्रा, स्वामी विवेकानंद, विनोबा भावे और Mahatma Gandhi. Who is the author of the book ethical religion? बताओ जरा।
आचार्य विनोबा भावे तो जुड़े थे भूदान आंदोलन से। क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस शख्स के द्वारा भूदान आंदोलन चलाया गया, तो आचार्य विनोबा भावे याद रखेंगे। स्वामी विवेकानंद बेलूर मठ याद रखेंगे, रामकृष्ण परमहंस मिशन याद रखेंगे। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में जो है वो सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था और धर्म भाषण दिया था। बिपिन चंद्र, आंसर क्या होगा हमारे पास में? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के द्वारा ही किताब लिखी गई है, इसका नाम है एथिकल रिलीजन। ये किताब है एथिकल रिलीजन। महात्मा गांधी ने इतनी किताबें लिखी हैं कि तुम लोग पढ़ते पढ़ते तुम लोगों का रायता बन जाएगा। बहुत सारे। विक्रमजीत कौर, गुड इवनिंग भाई। क्वेश्चन नंबर अठारह, which of the following body parts behave a stretch rubber sheet. Rubber की शीट को ऐसे करके खींच दो तो क्या जी बहुत ही पतली सी हो जाती है, और थोड़ा भी अगर वाइब्रेशन होता है तो वो जो शीट है वो वाइब्रेट करने लगती है। हमारे शरीर के हिस्से में भी एक ऐसी ही शीट होती है जिसका सिर्फ एक ही काम होता है और वह है वाइब्रेट करना। और अगर ये वाइब्रेट करना बंद कर दे तो बड़ी समस्या हो जाएगी। ऑल मैन आर ब्रदर, ये किताब भी लिखी गई है। तो अगर ये शीट वाइब्रेट करना बंद कर दे तब भी बड़ी समस्या हो जाएगी। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं ईयर ड्रम। क्या कहते हैं? Ear drum. तो ईयर ड्रम का मुख्य कार्य क्या है? वाइब्रेट करना, और यही जो है पतली शीट की तरह वर्क करती है। Question number उन्नीस, the rupee symbol which introduce in India in 2010। Rupee symbol कैसा होता है? ये रुपी सिंबल है। अब इस रुपी सिंबल को अगर ध्यान से देखोगे आप तो दो चीजें आपको मिलेगी। एक ये जो है ये तो आर है देवनागरी का, और अगर इसमें डंडा हम ना लगाएं, अगर इसमें डंडा ना लगाएं, सिर्फ ऐसे रखें तो ये रोमन में होता है। कहने का मतलब ये है कि इसमें दो भाषाएं, दो भाषाएं एक साथ रखी गई हैं। एक तो है देवनागरी और दूसरी कौन सी है? दूसरी है रोमन, जिसे हम लैटिन भाषा कहते हैं। तो लैटिन भाषा में जो आर रखा गया है विदाउट the stem, मतलब आर समझ रहे हो ना, ये वाला आर, जैसे ये आर है, अब इस आर में अगर हम ये वाला हटा दें, सॉरी ये हमारा आर है, और इस आर में अगर हम इतना पार्ट हटा दें तो ऐसी तो बनेगा ये, है ना। इसी तरीके से ये क्या है, देवनागरी का आर भी है, तो इन दोनों को मिक्स करके ये बनाया गया है। और इसको किसने बनाया था? बिंदिया पुनिया जुड़िए, गुड गुड आफ्टरनून। तो ये डी उदय कुमार के द्वारा बनाया गया था। नाम था इनका डी उदय कुमार।
Question number 20, the initiative of jail tourism, a first of its kind, was launched in January 2021 in the state of. तो देखो एक जेल है जिसका नाम है यरवदा जेल। अब आप सबको पता है कि यरवदा जेल का हिस्टोरिकल बहुत ज़्यादा है। गांधी जी को जेल हुई, बहुत बड़े बड़े जो क्रांतिकारी थे, बहुत बड़े बड़े जो पॉलिटिशियंस थे, स्वतंत्रता संग्राम में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था, उन लोगों को जो जेल हुई है वो यहीं पर हुई है। चलो भाई आंसर दो। तो कहाँ पर है? महाराष्ट्र में यरवदा जेल। इसी यरवदा जेल में संजय जो है, क्या कहते हैं, संजय कपूर भी, क्या नाम था इनका, संजय दत्त भी यहीं पर इनको जेल हुई थी, ठीक है, यरवदा जेल में। तो क्वेश्चन नंबर 21, गौतम पुत्र सतकर्णी वॉज आ गौतमी पुत्र सतकर्णी। देखो इनकी माता का नाम है गौतमी पुत्र। क्वेश्चन पूछा भी जाता है कि ऐसा कौन सा शासक था जिसने अपनी माँ का नाम आगे रखा था। हम लोग क्या करते हैं, पिता का नाम आगे रखते हैं, इसने अपनी माँ का नाम आगे रखा था गौतमी पुत्र सतकर्णी। तो उनका नाम क्या, सतकर्णी। अभी किस वंश से रिलेटेड था, किस वंश का शासक था गौतमी पुत्र सतकर्णी, किस वंश का शासक था? तो मौर्य वंश का था, गंग वंश का था, सातवाहन था या फिर पार्थियन था। तो मौर्य वंश का नहीं था क्योंकि तुमने अच्छे से पढ़ रखा है मौर्य वंश को, तो इसे हटा दो, है ना। अब बचा क्या, बचा हमारा राइट आंसर सातवाहन। सातवाहन शासक, सातवाहन किस राज्य की बात कर रहे हैं, कहाँ पे था? अगर इसका ज्योग्राफिकल देखें तो ये वाला जो आप पार्ट देख रहे हो, यस, ये वाला जो पार्ट देख रहे हो, ये सारा का सारा सातवाहन काल की बाउंड्री है, सातवाहन वंश की बाउंड्री है। और ये है वो व्यक्ति जिनके बारे में बात कर रहे हैं, सतकर्णी, गौतमी पुत्र सतकर्णी। इन्होंने अपनी माता जी का नाम पहले रखा था। क्वेश्चन नंबर 23, who among the following appoint the speaker pro tem of the Lok Sabha. तो क्या कह सकते हैं इसे हम प्रोटेम स्पीकर भी कह सकते हैं। अब ये होता है क्या, बात समझना, चुनाव हुए, अब चुनाव के तुरंत बाद तो लोकसभा स्पीकर बनता नहीं क्योंकि बाकी चीजें भी होती हैं, है ना, उसका चुनाव भी होता है, उसका वोटिंग भी होती है, तो कुछ समय के लिए टेम्परेरी एक स्पीकर बना दिया जाता है। और ये जो टेम्परेरी स्पीकर है ये राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है, राष्ट्रपति आंसर था इसका। और ये जो स्पीकर है इसका काम क्या है, इसका काम है कि जो एक्चुअल स्पीकर है उसके चुनाव तक बने रहना, इसे क्या कहते हैं, इसे प्रोटेम स्पीकर कहते हैं। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, चीफ Supreme court president will be the right answer. President के द्वारा ही इसे मनोनीत किया जाता है। तो तो प्रोटेम स्पीकर क्या है? Pro tem speaker is a temporary speaker appointed for a limited period of time to conduct the work in the lower house of parliament after the general election. कुछ समय के लिए इसे बनाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25, who among the following earned the sobriquet Bharat Kokila from Mahatma Gandhi? Hint दे दें भाई, महात्मा गांधी ने बसंत देवी किसे कहा? महात्मा गांधी ने बसंत देवी किसे कहा? महात्मा गांधी ने गुरुदेव भी किसी को कहा था, ठीक है। हिंट नहीं है वो बसंत देवी, वो महात्मा गांधी ने किसे कहा, ये क्वेश्चन है वो। तो महात्मा गांधी ने एनी बेसेंट को क्या कहा था? बसंत देवी कहा था। गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर। अभी हाल ही के दिनों में सीजन में पूछा गया था कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी, तो सरदार की उपाधि भी महात्मा गांधी ने दी थी, है ना। Sarojini Naidu will be the right answer. Uttar Pradesh की पहली महिला गवर्नर। अब क्वेश्चन बनता है कि सरोजिनी नायडू ने किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? जरा कमेंट करो। तो ये जो अधिवेशन था ये कानपुर में हुआ था। फटाफट बताइए, ये अधिवेशन कानपुर में हुआ था, किस ईयर में हुआ था ये बताओ। <laughs> किस ईयर में हुआ था जब सरोजिनी नायडू कांग्रेस के अध्यक्ष बनी थी? तो ये ईयर में हुआ था 1925। सुचेता कृपलानी जैसे ही सामने आता है तो हमारे दिमाग में घंटी बजती है कि सुचेता कृपलानी भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी, ये भी उत्तर प्रदेश की रही हैं। Annie Besant home rule league से संबंधित थी, ये भी आपको याद रखना है। एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की थी और साथ साथ में भारत की पहली कांग्रेस अध्यक्ष, भारत की पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष भी कौन बनी है? एनी बेसेंट 1917 के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्ष रही थी। क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन से तत्व का रासायनिक प्रतीक लैटिन से लिया गया है? देखो, जिसका प्रतीक, जो आज जो नाम है उसका प्रतीक कुछ अलग होगा। जैसे कार्बन है तो सी से बन रहा है, समझ में आ रहा है कि चलो ठीक है, सही बात है, कार्बन है तो सी से ही होगा।
इसी तरीके से सिलिकॉन है तो एस आई से हो गया तो भी समझ में आया कि हाँ ठीक है। थोरियम है तो टी एस से हो गया तो भी समझ में आ रहा है ठीक है थोरियम। लेकिन कुछ ऐसे भी एलिमेंट हैं जिनको प्रोनाउंस करने में और उनका जो जो सिंबल है वो एकदम ही अलग है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आयरन को क्या कहते हैं, फेरम कहते हैं। आयरन का को हम क्या कहते हैं, फेरम कहते हैं, और ये एफ ई से रिप्रेजेंट किया जाता है, तो ये एक लैटिन वर्ड से लिया गया है। क्लोरीन तो सी एल ई हो गया, कोई दिक्कत नहीं, एल्यूमिनियम ए एल ई हो गया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इसके अलावा और भी है, जैसे कि सोडियम को, सोडियम तो एस ए होना चाहिए, लेकिन होता क्या है एन ए। क्यों होता है? क्योंकि ये लैटिन से लिया गया है, जिसका मतलब होता है नेट्रियम। क्या होता है? नेट्रियम। पोटेशियम को के बोलते हैं, क्यों बोलते हैं? इसे कहते हैं केलियम। आयरन को हो गया फेरम। कॉपर को क्या बोलते हैं? सी यू। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये क्यूप्रम है। सिल्वर को क्या, सिल्वर को क्या बोलते हैं? ऐसा ही बोलना चाहिए, एजी है। एजी को क्या कहते हैं? अर्जेंटम। टिन को क्या कहते हैं? एस एन। एस एन क्यों बोलते हैं? इसे बोलते हैं स्टेनम। एंटीमनी को हम बोलते हैं एस बी। एस बी क्यों बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्टेबियम। टंगस्टन को डब्ल्यू, डब्ल्यू क्यों बोलते हैं? क्यों बोलते हैं वुल्फ्राम। और इसका अयस्क का नाम होता है वुल्फ्रामाइट। निषेचित अंडा, निषेचित अंडा का मतलब फर्टिलाइज्ड एग। युग्मज में निषेचित अंडा जो है, जिसे हम युग्मज कहते हैं, जाइगोट कहते हैं, वो कहां पर प्रत्यारोपित हो जाता है, कहां पर इंप्लांट हो जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगर हम अगर हम प्रॉपरली फर्टिलाइजेशन का बनाएं तो ये चीज हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। ये हमारा एग का भाग है, ये यहाँ पर एग होता है, ठीक। अब देखो फर्टिलाइजेशन तो यहां पर होता है, तो कभी आपसे पूछ लिया जाए कि फर्टिलाइजेशन कहां पे होता है, तो इस भाग को कहते हैं फेलोपियन ट्यूब। क्या कहते हैं? Fallopian tube. तो फर्टिलाइजेशन तो होता है फेलोपियन ट्यूब में। इसके बाद ये जो एग है ये बड़ा होता जाता है, राइट, और बड़ा होते होते ये एक बड़ा भाग ले लेता है, और इस जगह पर ये वाला जो पार्ट है यहीं पर ये इम्प्लांट हो जाता है। इस पार्ट को हम गर्भाशय कहते हैं, राइट। क्या कहते हैं? इस पार्ट को हम गर्भाशय कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया में ऑक्सीजन हवा से मुक्त होती है? Oxygen is released into the air. बहुत बढ़िया। अभी कल परसों में अग्रपिंडक पता नहीं क्या लिखा है, अभी कुछ दिन पहले, कल, कल की बात है शायद, कल या परसों की बात है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं या फिर जस्टिस हैं, कोई यादव, चीफ जस्टिस यादव हैं, उन्होंने कहा कि गाय एक ऐसा प्राणी है जो ऑक्सीजन छोड़ता है, ऑक्सीजन लेता है। आप बताइए जरा, इस पर आपकी क्या राय है कि ऐसा कोई प्राणी आपको समझ में आता है आसपास जो ऑक्सीजन ही छोड़ता है, ऑक्सीजन ही लेता है? इसी तरह कुछ दिन पहले राजस्थान हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस ने कहा था कि मोर एक ऐसा पक्षी है जो आंसुओं से, मतलब मोरनी जो है वो मोर के आंसुओं से गर्भवती हो जाती है, प्रेग्नेंट हो जाती है। समझ रहे हो? तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। इससे हमें एक शिक्षा मिलती है, एक शिक्षा में यह मिलती है कि पढ़ा लिखा होने का मतलब ये नहीं है कि आप जो है, पढ़ा लिखा तो इंसान हो जाता है, सब कुछ पढ़ लिया, ये भी पढ़ लिया, वो भी पढ़ लिया, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आजकल का मीडिया व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से भी एक्स्ट्रा ज्ञान लेकर इंसान ज्यादा भी पढ़ लेता है कभी-कभी, समझ रहा हूं? तो मैं तो यही कहूंगा कि ये जो भी इस तरीके के जजमेंट दे रहे हैं वो आजकल बहुत ज्यादा व्हाट्सएप चला रहे हैं, कम व्हाट्सएप चलाएं, आप लोग भी कम व्हाट्सएप चलाएं, सभी लोग कम व्हाट्सएप चलाएं, समझ रहे हो? चलो भाई, ऑक्सीजन हवा मुक्त होती है, प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस, ऐसा कोई जीव नहीं है जो ऑक्सीजन छोड़े और ऑक्सीजन ही ले, ये पॉसिबल ही नहीं है ये चीज, ठीक है ना। <laughs> ये किसी, ये किसी रूप में पॉसिबल नहीं है, तो इसे यहीं पे रहने देते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा, एक और उन्होंने बात कही थी, थी गाय को राष्ट्रीय जो है वो पशु बनाना चाहिए, ऑलरेडी हमारे पास राष्ट्रीय पशु है, तो, तो उसको हटा के दूसरा राष्ट्रीय पशु बनाना कोई लॉजिकल चीज नहीं है। खैर छोड़। कौन से न्यूटन की गति के तीसरे नियम के उदाहरण है? बस, जब एक बस अचानक चलती है तो यात्रियों को पीछे की ओर झटका लगता है। रॉकेट लॉन्च करना, तेजी से आती हुई क्रिकेट गेंद को पकड़ते समय गतिमान गेंद के साथ धीरे-धीरे अपने हाथ पीछे की ओर ले जाता है। जब हम पैडल चलाना बंद करते हैं तो साइकिल धीमी हो जाती है। तो बताना है कि भैया तीसरा नियम कौन सा है, जब बस, बस अचानक चलती है तो यात्रियों को पीछे की ओर झटका लगता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर तीस, which of the following can exist in solid, liquid and gases form? Solid में भी रहता है, गैसेस में भी रहता है, लिक्विड में भी रहता है, तीनों फॉर्म में पाया जाता है। जरा बताओ कौन है इसमें से? मेटल है, इनर्ट, इनर्ट एलिमेंट्स है, मेटलॉइड्स हैं या फिर नॉन मेटल है? सॉलिड, लिक्विड, गैसेस तीनों में होता है। क्या आंसर होगा भाई? फटाफट आंसर दीजिए, क्या आंसर होगा? आंसर आया non metal, non metal, non metal, non metal, non metal. Mostly बच्चे नॉन मेटल ही आंसर दे रहे हैं। Which of the following exists in solid, liquid and gaseous form? Metal, inert metal, metalloid और non-metal. Non-metal is the right answer. ठीक है, non metal is the right answer. Question number इकतीस, सप्तवर्ती, सप्तवर्षीय युद्ध कितने देशों के बीच में लड़ा गया था? England, Germany, Germany France, England Italy और इंग्लैंड और फ्रांस। बताइए, सप्तवर्षीय युद्ध कितने वर्षों तक लड़ा गया था, कितने देशों के बीच में लड़ा गया था? England, Germany, Germany France, England और इटली, इंग्लैंड और फ्रांस। क्या हो जाएगा भाई? इंग्लैंड और France, this is the right answer. England और फ्रांस के बीच में सप्तवर्षीय युद्ध लड़ा गया था, ठीक है, सात साल तक लगा लड़ा गया था, याद रखें। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, which of the following country has the longest coast line in the world? निम्नलिखित में से किस देश में दुनिया की सबसे लंबी तटीय रेखा है? दुनिया की सबसे लंबी तटरेखा। देखो भारत में अगर पूछा जाए कि भारत की सबसे लंबी कोस्ट लाइन किसकी है तो आंसर बनेगा गुजरात। क्या हो जाएगा? गुजरात की। और दुनिया की सबसे लंबी कोस्ट लाइन अगर पूछ लिया जाए तो आंसर क्या होगा? डी आंसर आ रहा है, Canada will be the right answer. बहुत बढ़िया।
कनाडा आंसर सही हो जाएगा भाई, ठीक है। तो दुनिया की सबसे लंबी कोस्ट लाइन क्या हो जाएगी? Canada will be the right. छोटी सबसे गोवा है, बिल्कुल सही है। तो आप देख सकते हैं कनाडा में ये बहुत लंबी कोस्ट लाइन है, आप देखिए जगह जगह पर आपको ये दिखाई देगा, है ना, लगभग all over the, the places आपको ये इसकी कोस्ट लाइन दिखाई देगी। यहाँ पे भी इसकी कोस्ट लाइन है, उधर भी उसकी कोस्ट लाइन है, मोस्टली जगह पे इसकी कोस्ट लाइन है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, in which of the following media does sound travel the fastest? निम्नलिखित में से किस मीडिया में ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है? निम्नलिखित में से किस मीडिया में ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है? तो देखो ध्वनि के लिए या साउंड की अगर हम बात करें तो ये एक मैकेनिकल वेव है। ये क्या है? ये एक मैकेनिकल वेव है। क्या हो जाएगा? Solid will be the right answer, solid will be the right answer. ठीक, वैक्यूम, गैसेस, सॉलिड, और सॉलिड में भी सबसे ज्यादा किसका है? डायमंड। सॉलिड में भी सबसे ज्यादा स्पीड किसकी है? डायमंड की। कितनी है? बारह हजार मीटर पर सेकंड, बारह हजार मीटर पर second. This is the right. भारतीय संसद का उच्च सदन किसे कहा जाता है? Which of these is called the upper house of Indian Parliament? Upper house of Indian Parliament किसे कहा जाता है? राज्यसभा, लोकसभा, सुप्रीम कोर्ट या फिर प्रधानमंत्री कार्यालय। तो संख्या किसकी है? अपर हाउस की अगर हम बात करें, इसका कार्यकाल सबको पता है, कार्यकाल क्या हो जाएगा? छह वर्ष हो जाएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जिस तरीके से भारत में राज्यसभा है उसी तरीके से ब्रिटेन में क्या होता है? तो ब्रिटेन में भी दो सदन है, एक है हाउस ऑफ लॉर्ड, एक है हाउस ऑफ कॉमन्स। तो ब्रिटेन का जो हाउस ऑफ लॉर्ड है वो भारत के राज्यसभा की तरह है और ब्रिटेन का जो हाउस ऑफ कॉमन्स है वो भारत के लोकसभा की तरह है। ये चीज याद रखना। अब दादा भाई नौरोजी जो थे वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स में गए थे, हाउस ऑफ कॉमन्स में गए थे। तो दादा भाई नौरोजी हाउस ऑफ कॉमन्स में जाने वाले पहले व्यक्ति थे, याद रखेंगे ये चीज, मतलब लोकसभा में जाने वाले पहले व्यक्ति थे। तो हाउस ऑफ लॉर्ड और हाउस ऑफ कॉमन्स आपको पता होना चाहिए, ठीक है भाई। ये इसका आंसर क्या होगा? राज्यसभा होगा। This will be the right answer.
क्वेश्चन नंबर 36, सत्यव्रत काद्यान निम्नलिखित में से किल, किस खेल से संबंधित है? तो आप देख लो भाई, वैसे आपको देखते ही पता चल गया होगा ये सत्यवान कादियान, सत्यव्रत कादियान है, एकदम हट्टे कट्टे हैं, किससे संबंधित लग रहे हैं? कुश्ती से संबंधित है। C will be the right. Question number 37, मनुष्य के गुर्दे के स्पंदन की इकाइयों को क्या कहते हैं? The smallest unit of kidney, unit of filtration of human kidney is called, मतलब किडनी की सबसे छोटी इकाई। अब देखो किडनी से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, एक तो ये क्वेश्चन किडनी का शेप कैसा होता है, तो ये बीन शेप का होता है। बीन बोले तो आ, जैसे राजमा होता है, राजमा का जिस तरीके से स्ट्रक्चर होता है कुछ वैसे ही इसका स्ट्रक्चर होता है। एक क्वेश्चन बनता है कि किडनी की, हाँ किडनी के खराब होने पर हम क्या मेडिकल जो है वो ट्रीटमेंट करते हैं, तो डायलिसिस याद रखना, क्या हो जाएगा? डायलिसिस, डायलिसिस करते हैं तब, और ये आंसर क्या हो जाएगा? Nephron will be the right answer, C the right answer. Question number 38, British सरकार ने कुख्यात रॉलेट अधिनियम कब पारित किया था? इस अधिनियम में बिना मुकदमे के राजनीतिक नजरबंदी को अनुमति दी गई थी। ब्रिटिश सरकार ने कुख्यात रॉलेट अधिनियम कब पारित किया? देखो रॉलेट अधिनियम के बारे में कहते हैं कि ये बिना वकील, बिना वकील, बिना दलील, बिना वकील, बिना दलील और बिना अपील का, अपील का कानून है। 1919 में आया था और इसी अधिनियम के तहत सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ्तार किया गया। उनकी गिरफ्तारी के विरोध में जब 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला में लोग इकट्ठे हुए तो जनरल आर डायर ने माइकल ओ डायर के कहने पर वहां पर गोलियां चला दी और जब गोलियां चलाई तो उससे बहुत सारे लोग मारे गए। क्लियर है? 1919 का ही वो साल था जब खिलाफत आंदोलन आया, 1919 का ही वो साल था जब रॉलेट एक्ट आया, 1919 का ही वो साल था जब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम भारत में आया। तो मोस्टली चीजें जो है वो 1919 में ही हुई थी। क्वेश्चन नंबर 39, अकबर के शासन काल में मुगल साम्राज्य के वित्त मंत्री कौन थे? राजा टोडरमल, राजा मानसिंह, तानसेन या फिर बीरबल?
तो Raja Todarmal will be the right answer, Raja Todarmal will be the right answer. ये राजस्व से रिलेटेड है। राजा मानसिंह कौन थे? सेनापति थे, सेनापति थे, सलाहकार रहेंगे। राजा मानसिंह की ही पुत्री थी हरिकाबाई, जिन्हें हम क्या कहते हैं? जोधाबाई। हरकाबाई, जिन्हें हम क्या कहते हैं? जोधाबाई। और जोधाबाई ने ही अकबर से शादी, अकबर ने शादी जो की थी वो जोधाबाई से ही की थी। हाँ, तानसेन का वास्तविक नाम रामतनु पांडे, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 40, किस वर्ष ओलंपिक में फुटबॉल को आधिकारिक तौर पर एक प्रतियोगी खेल के रूप में शामिल किया गया? फुटबॉल को किसमें? ओलंपिक में। तो अगर हम फुटबॉल की बात करें तो सबसे पहले तो ये 1900 में भी खेला गया, 1904 में भी खेला गया, सबसे पहले 1904 में खेला गया, लेकिन इसे आधिकारिक तौर पर शामिल नहीं किया गया। आधिकारिक तौर पर शामिल कब किया गया था? 1908 में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1908। This is the right answer. अब क्वेश्चन बनता है कि ओलंपिक का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो लुसाने में है। क्वेश्चन ये भी बनता है कि पहला ओलंपिक कब हुआ था? तो 1896 में हुआ था। कहां पर हुआ था? सबको पता है, एथेंस में हुआ था। क्वेश्चन एक और बनता है कि ओलंपिक में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक, व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले व्यक्ति का क्या नाम है? जरा मुझे बताइए, स्वर्ण सबसे ज्यादा व्यक्तिगत ओलंपिक जीतने वाले व्यक्ति का नाम, स्वर्ण पदक जीतने, जीतने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? अमेरिका के रहने वाले हैं। फटाफट कमेंट करिए। तो आंसर आएगा माइकल फेल्प्स। क्या आंसर आएगा? Michael Phelps.
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अपनी सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव के दौरान भारत का प्रधानमंत्री मतदान में भाग नहीं ले सकता यदि वह अपनी सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव के दौरान भारत का प्रधानमंत्री मतदान में भाग नहीं ले सकता यदि वह During the motion of no confidence against his government, the Prime Minister of India cannot participate in the voting. Simple सी बात है, बहुत सारे प्रधानमंत्री रहे हैं जो चुनकर नहीं आए हैं, निर्वाचित रहे हैं। कैसे निर्वाचित हो सकते हैं? राज्यसभा के द्वारा। तो अगर आप राज्यसभा के सदस्य हो तब भी प्रधानमंत्री बन सकते हैं, अगर आप लोकसभा के सदस्य हैं तब भी प्रधानमंत्री बन सकते हैं। कभी-कभी चीफ मिनिस्टर हार जाते हैं फिर भी प्रधान मुख्यमंत्री बन जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो काउंसिल से चुन के आ जाते हैं, या फिर बाद में किसी को हटा के खुद बन जाते हैं, छह महीने में जब चुनाव होते हैं दोबारा से जीत जाते हैं। तो अगर वो राज्यसभा का सदस्य है तो फिर वो वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। A will be the right answer. Clear है? A will be the right answer. अगर राज्यसभा की वो सदस्य हैं तो फिर वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। एक वन बाई टू एम द्रव्यमान की कोई वस्तु जिसका वेग टू बी है उसका संवेग क्या होगा? तो संवेग क्या होता है? संवेग को कहते हैं मोमेंटम। तो P is equal to होता है मास इनटू वेलोसिटी। तो भैया मास कितना है हमारा? मास तो हो गया one by two M into velocity कितनी है हमारी? टू we. दोनों को गुणा करेंगे, वन अपॉइंट टू से वन अपॉइंट टू कैंसिल हो गया, तो बचा कितना? M V, and this is the momentum. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43, नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? The amount of light entering the eye is controlled by retina, pupil, cornea और श्वेत पटल, स्केलियम। तो अगर हम आंख की बात करें, अभी आगे आपको पिक्चर दिखेगा इसका एक्चुअल सर जी जोधा का राजा ब्रह्म, राजा मानसिंह की लड़की तो थी ना हरका भाई, बताइए क्या आंसर बनेगा? नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है?
Cornea the right answer, sorry not cornea, pupil, pupil is the right answer. वैसे एक्चुअल राइट आंसर सही है इसका आयरिस, इसका एग्जैक्ट आंसर सही है आयरिस, लेकिन दिक्कत यह है कि आयरिस ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, तो फिर हम प्यूपल पे जाएंगे। मुख्य रूप से आंसर जो है वो हमारा सही आंसर आयरिस होता है। अब ये देखो, ये दिख रही है आयरिस, ये आगे तरफ मुड़ जाती है, कम हो जाती है, तो ये जो हिस्सा है, इस हिस्से को हम प्यूपल कहते हैं। बट जो कंट्रोल करती है वो आयरिस, जो मांसपेशियां इसी कंट्रोल करती हैं, यही कंट्रोल करती हैं, ठीक है। Subsidiary alliance in India was introduced by, Bharat में सहायक संधि किसके द्वारा लाया गया था? भारत में सहायक संधि किसके द्वारा लाया गया था, बताइए जरा। Lord Dalhousie, Lord Cornwallis, Lord Wellesley और लॉर्ड हेस्टिंग्स। ऑब्जेक्शन मैं अभी बता दूंगा तुमको, ठीक है वर्षा। सबसे पहले सहायक संधि अपनाने वाला पहला देश हैदराबाद के निजाम हुआ करते थे, उन्होंने सबसे पहले सहायक संधि अपनाई थी। सहायक संधि क्या हुआ करती थी, आपको पता है कि राजा को जो है सपोर्ट देते थे तो उसके बदले उनसे पैसा लेते थे, है ना। तो Wellesley will be the right answer, Lord Wellesley. और डलहौजी क्या लेके आए थे? हड़प की नीति लेके आए थे। क्या लेके आए थे? हड़प की नीति लेके आए थे, ठीक है। कॉर्नवालिस क्या लेके आए थे? तो कॉर्नवालिस क्या लेके आए थे? कॉर्नवालिस लेके आए थे स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त। इसे हम क्या कहते हैं? परमानेंट सेटलमेंट, परमानेंट सेटलमेंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45, which of the following is not a e shopping website? Is not a e shopping website. क्या हो जाएगा भाई? Amazon, Myntra, Flipkart, Twitter. Twitter is the right answer. ये सोशल मीडिया, तो Twitter is not a e shopping website. इस पे बड़े-बड़े लोग अपनी बात लिखते हैं। Twitter is funded by Jack Dorsey, बहुत बढ़िया, जैक डॉर्सी।
ठीक है, सही है, आगे चलें। तो ये टोटल क्वेश्चंस थे जिनके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो है कि ये आपकी जो स्पेशल क्लास है दोस्तों, ठीक है, अनअकैडमी पर स्पेशल क्लास होती है। अभी स्पेशल क्लास का मतलब ये है कि आपको कोई पैसा नहीं देना है। अनअकैडमी स्पेशल क्लास, आपसे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज, ये कितने बजे होती है? नौ तीस पर होती है, नाइन थर्टी पी एम पर होती है, है ना। और ये क्लास फ्री है, तो मेरी हर एक क्लास नाइन थर्टी पी एम पर अनअकैडमी के ऐप पर होती है डेली शाम को नौ बजे, और ये क्लास एकदम फ्री है, ठीक है भाई। चलो समझ गई बात। अनअकैडमी का जो सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं वो आ, मेरा कोड यूज करें। कोड क्या है योगेंद्र, लगता है आज इसमें वो नहीं है, लेकिन मैं ऐसे ही बता देता हूँ फीस क्या है। अनअकैडमी का कोड यूज, कोड क्या है योगेंद्र, इससे मिलेगा आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट। और अभी जो ऑफर चल रहे हैं उस ऑफर में आपको आ, एक साल का जो सब्सक्रिप्शन है वो पाँच हज़ार आठ सौ पचास रुपये का पड़ेगा अगर आप मेरा कोड अप्लाई करेंगे, और दो साल का जो सब्सक्रिप्शन है वो सात हज़ार दो सौ रुपये का पड़ेगा अगर आप मेरा कोड अप्लाई करें, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही है। Thank you all, bye bye all. देख रहिए, बड़े रहिए, बने रहिए let's crack SSC and railway पर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, रात वाली क्लास आज अपने ही टाइम पर होगी। रात वाली क्लास अपने टाइम पर होगी नौ बजकर तीस मिनट पर। करेंगे क्या, सीजीएल का एक पेपर पूरा सॉल्व करेंगे, ठीक है, सीजीएल का पेपर और साथ साथ में एक ग्रुप डी के क्वेश्चन भी इसी में हम करेंगे, sorry group D NTPC, NTPC CBT two, ठीक है। हाँ भैया डाउट क्लियर हो गया भाई? चल भाई, बाय बाय, टेक केयर।